मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे श्रीगुरुं दीनतारिणं परमानन्दमाधवं श्री चैतन्य ईश्वरम। हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम माता जी एंड प्रभु जी। सो आज हम शिक्षाष्टकम को कंटिन्यू करेंगे, पांचवा श्लोक हम देखेंगे। तो हम श्लोक पढ़ेंगे, उसके बाद में थोड़ा सा मीनिंग समझेंगे और उसके बाद में चर्चा करेंगे। तो ये श्लोक आता है ऐसे, ऐनंद तनुज किंकरम पतितम माम विषमे भवाम्बुधौ कृपया तव पाद पंकज स्थित धूलि सदृशम विचिंतय। तो चैतन्य महाप्रभु यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे एक पिटीशन दे रहे हैं, राइट। तो क्या कि आनंद तनुज यानी जो नंद महाराज के तनुज है आप, राइट, नंद महाराज के बेटे हैं आप। किंकरम, तो किंकरम का अर्थ होता है सेवक। किम करोति इति किंकरा, तो मैं आपका सेवक हूँ। पतितम माम विषमे भवाम्बुधौ, तो मैं किसी ना किसी कारण की वजह से इस भवसागर में गिर गया हूँ। कृपया तव पाद पंकज स्थित धूलि सदृशम विचिंतया, आप अपनी कृपा देकर मुझे यहाँ से उद्धार करके अपने पाद पद्मों के धूली में जो रेणु होते हैं, राइट, उसकी रज में मुझे स्थित कीजिए। तो यहाँ पे चैतन्य महाप्रभु क्या बोल रहे हैं, देखो मैं किसी ना किसी कारण से तो गिर गया हूं मैं यहाँ पे भवसागर में, लेकिन आप मुझे कृपा दिखाइए और यहाँ से मुझे उठाकर अपने पास, अपने पादों में, पाद पद्म, राइट। सो जनरली हम बोलते हैं कि देखो भगवान के शरण में जाना है, राइट, भगवान के चरण कमल में स्थित होना है, राइट। तो वही प्रार्थना चैतन्य महाप्रभु कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो हमें देखना है कि एक्चुअली हम किस वजह से इस मतलब भौतिक जगत में आए, ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। ठीक है, हम किसी ना किसी कारण की वजह से आए हैं यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे चैतन्य महाप्रभु क्या बोल रहे हैं कि किसी ना किसी कारण से तो मैं आया हूँ, राइट, बट अभी सबसे इम्पोर्टेंट चीज क्या है कि आप मुझे यहाँ से उद्धार करके अपने पास रखिए, राइट। तो हमने श्लोक के पहले श्लोक में, यानी शिक्षाष्टकम के पहले श्लोक में क्या देखा, हमने भगवान के नामों का महात्म्य देखा, राइट, कैसे वो चेतो दर्पण मार्जनम करता है, भव महादावाग्नि निर्वापणम श्रेयः कैरव चंद्रिका वितरणम विद्यावधू जीवनम आनंदाम्बुधिवर्धनम प्रतिपदम पूर्णामृतास्वादनम सर्वात्मस्नपनम परम विजयते श्री कृष्ण संकीर्तनम। तो यानी भगवान का नाम की महिमा को हमने जाना है। फिर दूसरे श्लोक में और थोड़ा सा जाना कैसे कि नाम नामकारी बहुधा निज सर्वशक्ति तत्रार्पित नियमितः स्मरणेन कालः एतादृशी तव कृपा भगवन ममापि दुर्दैवमिदृशम इहा जनिनानुराग। आपने इतनी शक्तियां उसमें डाली है आपके नाम में, लेकिन मेरा दुर्भाग्य ऐसा है कि मुझे उसके प्रति कोई रुचि है ही नहीं, राइट। तो पहले महिमा के बारे में बताया, फिर अपने दुर्भाग्य के बारे में बताया, और इस दुर्भाग्यवश से मैं सौभाग्यवश कैसे हो सकता हूँ, कैसे मुझे प्रयास करना चाहिए, वो हमने तीसरे श्लोक में देखा। कैसे तृणादपि सुनीचेन तरोरिव सहिष्णुना अमानिन मानदेन कीर्तनीय सदा हरि। अब चौथे में हमने क्या दिखा कि अगर हमने प्रयास किया और हम कीर्तनीय सदा हरि के स्टेज में आ गए तो हमारा मूड कैसा रहेगा, हमारी भावना कैसी रहेगी? न धनम न जनम न सुंदरीम कविताम वा जगदीश कामये मम जन्मनि जन्मनीश्वरे भवतात् भक्तिर अहेतुकी त्वयि। तो इन चारों श्लोकों में हमने महिमा जानी, हमने प्रयास किया, प्रयास करने के बाद कैसा मूड हो सकता है ये हमने जाना। अब पांचवें श्लोक में हम देख रहे हैं कि देखो ये सब तो ठीक है, लेकिन इसके बावजूद भी अगर हमें इस भवसागर से निकल के भगवत धाम जाना है, भगवान के शरण में जाना है, राइट, भगवान के साथ रहना है, तो हमें उनके कृपा की आवश्यकता है, राइट। तो चैतन्य महाप्रभु बोल रहे हैं कि क्योंकि मैं आपको भूल चुका हूँ, इसकी वजह से मुझे इस भवसागर में इतने चक्कर काटने पड़ रहे हैं, जन्म मृत्यु जरा व्याधि, इस चक्कर में लाखों करोड़ों जन्म लेने पड़ रहे हैं। तो अब आप क्या कीजिए, मेरा उद्धार कीजिए और मुझे आपके चरण कमलों में स्थित कीजिए। तो एक्चुअली हमारी जो मेहनत है वो तो इम्पोर्टेंट है, लेकिन एक्चुअल में भक्ति में आगे बढ़ने के लिए हमारी मेहनत के साथ साथ भगवान की कृपा की भी बहुत सारी आवश्यकता होती है। तो जैसे हमने चौथे श्लोक में देखा, तीन मार्गों के बारे में हमने देखा हमारी पुरोगति होने के लिए, एक है कर्म, ज्ञान और भक्ति। और कर्म और ज्ञान में देखा जाए तो प्राइमरी क्या होता है कि मतलब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है, हमारी मेहनत होती है। उसमें भी कृपा थोड़ी सी होती है, लेकिन मेन उसका जो पॉइंट है वो है मेहनत। जैसे हिरण्यकश्यपु, कर्म के अगर एग्जाम्पल दे तो हिरण्यकश्यपु ने बहुत घोर तपस्या की, उसकी वजह से ब्रह्मा जी आए और उनको वरदान दिया, राइट। तो एक्चुअली देवी देवताओं को कैसे रहता है, अगर हम प्रॉपरली सिस्टम फॉलो हो रहे हैं, जो कुछ भी कर्मकांड करने हैं, राइट, जो कुछ भी यज्ञ करने हैं, अगर वो सब कर रहे हैं प्रॉपरली, तो उनको प्रत्यक्ष या फिर प्रसन्न होना ही है और उनको वर देना ही है। तो इसमें बहुत ज्यादा कंडीशन क्या होता है कि हमारी मेहनत ही रंग ला सकती है, राइट। और ज्ञान में भी क्या है कि इंद्रिय निग्रह करते हैं, राइट, तो इंद्रियों को मतलब कंट्रोल करते हैं, बहुत सारा वेदांत ज्ञान लेना का, लेने का प्रयास करते हैं, राइट। तो ये सब क्यों करते हैं, क्योंकि उनको क्या चाहिए अल्टीमेटली, मुक्ति चाहिए। और ये मुक्ति करने के लिए कभी-कभी वो भक्ति भी कर लेते हैं, राइट, मेहनत करते हैं भक्ति करने में भी, राइट। बंगाल में ऐसा कहा जाता है कि चैतन्य पथ शंकर मठ, राइट। तो यानी चैतन्य महाप्रभु ने जो हमें दिया है रास्ता, राइट, भक्ति में आगे बढ़ने का या फिर भगवान को प्राप्त करने का, वो एकदम बहुत ही सरल है और बहुत ही मतलब क्या बोलते हैं, आनंददायक है। कीर्तन करो, प्रसाद लो, वैष्णव सेवा करो और भगवत धाम चले जाओ, राइट। तो बहुत ही इजी प्रोसेस है, राइट। तो एक्चुअल में ज्ञानी जो होते हैं उनका जो अल्टीमेट गोल होता है वो होता है कि देखो ब्रह्म ज्योति के साथ हम मिल जाएंगे, राइट, निराकार ब्रह्मन में हम एक हो जाएंगे। तो वो क्या बोलते हैं कि देखो अगर हमें अपना अल्टीमेट गोल पाने के लिए अगर भक्ति भी करना पड़े, राइट, तो वो भी हम कर लेंगे। इसलिए बोलते हैं चैतन्य पथ और शंकर मठ, यानी शंकर मठ यानी जो आदि शंकराचार्य ने जो फाइनल गोल दिया, हमको वो अचीव करने के लिए भक्ति का यूज करना पड़ा, तो उसमें भी हम मेहनत कर लेंगे। तो यहाँ पे कर्म देख लो या फिर ज्ञान देख लो, इन दोनों में अपनी ही मेहनत पे ज्यादा निर्भर होते हैं, राइट। लेकिन भक्ति वैसे नहीं है। भक्ति में भी अपनी मेहनत इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है भगवान की कृपा। तो कर्म और ज्ञान में ज्यादा प्रार्थना युक्त कोई नहीं होता, राइट। उन्हें लगता है कि देखो ये प्रोसीजर है, ये मैं फॉलो हो जाऊंगा, रिजल्ट मेरे को मिलना ही है, राइट। लेकिन भक्ति में क्या है कि मैं कितनी भी मेहनत कर लूं, राइट, वो पर्याप्त नहीं है। जैसे मैथ्स में कुछ कंडीशंस होते हैं, कुछ फॉर्मूला होते हैं जिसमें बोलते हैं कि necessary but not sufficient, right. इसकी जरूरत है लेकिन ये पर्याप्त नहीं है। तो वैसे ही हमारी मेहनत जरूरी है भक्ति में, लेकिन ये पर्याप्त नहीं है अगर हमें कृष्ण प्रेम मिलना है या फिर भगवत धाम जाना है। भगवान के कृपा के बिना कुछ नहीं हो सकता, राइट। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें भक्ति में मेहनत करनी चाहिए और कृपा के लिए भी प्रार्थना करनी चाहिए। तो अगर एग्जाम्पल देखा जाए तो मान लो एक व्यक्ति अगर किसी आ, क्या बोलते हैं उसको, कुएं में गिर गया, राइट। तो अगर कुएं में गिरा हुआ व्यक्ति कुएं से बाहर निकालना चाहिए तो कोई व्यक्ति जो कुएं के बाहर है उसको मदद करनी पड़ेगी, राइट। तो ये जो कुएं में गिरा है वो इंसान ट्राई कर सकता है, देखो यार कुछ तो ग्रिप मिल जाएगा, धीरे धीरे से मैं चढ़ के बाहर आ जाऊंगा, ऐसे कर सकते हैं। लेकिन एक्चुअली ये जो कुआं है ना भवसागर का, ये इतना खतरनाक कुआं है, एक तो इसमें कोई ग्रिप नहीं मिलता है और ऊपर से हम ज्यादा टाइम यहाँ पे रह भी नहीं सकते क्योंकि कुएं में बहुत सारे जीव जंतु हैं जो हमारा जीवन हाल बेहाल कर देंगे, राइट। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें चाहिए उसकी मदद जो कुएं के बाहर है। तो कुएं से बाहर निकालना है तो कुएं के बाहर जो व्यक्ति है वो क्या करेगा, पहले वो रस्सी फेंकेगा, राइट। तो रस्सी फेंकना यानी ये कृपा है, राइट। तो रस्सी फेंकने से मात्र वो बाहर नहीं निकलेगा ना, उसको क्या करना चाहिए, उसको रस्सी को गच के पकड़ के उसको चढ़ने का प्रयास करना चाहिए। तो बाहर वाला व्यक्ति खींचेगा, उसके साथ साथ इसको भी प्रयास करना पड़ेगा, तब जाके ये कुएं से बाहर निकल सकता है, राइट। अगर कुएं में से रस्सी फेंकी लेकिन बंदा जो कुएं में है उसने रस्सी नहीं पकड़ी तो ऊपर वाला खींचता रहेगा तो बाहर क्या आएगा, रस्सी आएगी ना, राइट। तो ये हमें कैसे समझना चाहिए, एक भक्त था कालकृष्ण दास जो चैतन्य महाप्रभु का मतलब सर्वेंट था या सेक्रेटरी की तरह था, राइट। तो वो व्यक्ति एक बार एक स्त्री के मोह में गिर गया था, राइट। तो वो चैतन्य महाप्रभु के साथ रहकर भी वो एक स्त्री के मोह में गिर चुका था। तो उस भाष्य में या फिर तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं कि अगर हमारे पास दृढ़ निश्चय नहीं है तो देवादिदेव भगवान भी यानी पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान भी हमें बचा नहीं सकते, राइट। तो भगवान कृपा करना चाहते हैं, लेकिन हमें भी तो दृढ़ निश्चय दिखाना पड़ेगा, राइट। भगवान हमें खींचना चाहते हैं कुएं से बाहर, लेकिन हमें भी रस्सी को गस के पकड़ना होगा, इजंट it. तो रस्सी को गस के पकड़ना मतलब हम सारी जो साधना कर रहे हैं, जो भी सेवा कर रहे हैं, राइट, ये सब। और उसके साथ साथ हमें कृपा चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, हमें प्रार्थना करनी होगी, क्योंकि बिना प्रार्थना के हमें कृपा नहीं मिलेगी और बिना कृपा के हम बाहर नहीं पड़ सकते। तो एक्चुअली हम सब में दृढ़ निश्चय होता है, राइट। अब बात यह है कि उस दृढ़ निश्चय को हम भक्ति में अनुकूल करने के लिए, मतलब आगे बढ़ने के लिए यूज कर रहे हैं, या फिर भक्ति के जो सारे विषय उसके प्रतिकूल यूज कर रहे हैं, वो इम्पोर्टेंट है। कैसे कैसे मान लो कि आपके पास दृढ़ निश्चय है, अगर अगर वो आप दृढ़ निश्चय क्यों दिखाना चाहते हो, ताकि आप भक्ति में प्रगति करो, भगवान को प्रसन्न करो, भगवान की सेवा करो। अगर उसके लिए आप दिखाना चाहते हो आपका दृढ़ निश्चय, तो वो सही है, वो अनुकूल है। लेकिन कभी-कभी ये दृढ़ निश्चय प्रतिकूल कैसे हो सकता है? जैसे मान लो आपके पास बहुत ही इंद्रिय निग्रह है, आपके पास वैराग्य लेने की कैपेसिटी बहुत ज्यादा है। जैसे मान लो अगर एकादशी है तो आप निर्जल एकादशी कर सकते हो, राइट। तो जब आप निर्जल एकादशी कर रहे हो और बाकी आपके घर में या फिर बाकी आपके भक्त लोग या फिर मित्र लोग हैं वो भी कर रहे हैं एकादशी, लेकिन आप देख रहे हो कि आप निर्जल कर रहे हो लेकिन वो निर्जल कर नहीं पा रहे। अगर आपको लगने लगा कि देखो मैं कितना एकदम स्ट्रांग हूँ, राइट, मैं देखो निर्जल एकादशी करता हूँ, मैं चौसठ माला करता हूँ, और ये सब लोग देखो इनसे तो निर्जल मतलब एक दिन भी इनसे उपवास नहीं हो पाता, राइट, कितने इंद्र तृप्ति के लिए ग्रस्त हो चुके हैं ये, राइट। तो देखो ये फल खा रहा है, कोई ये कुछ खा रहा है एंड ऑल, तो देखो मेरी तरह तो कोई कर नहीं पा रहा है। तो अगर हम ये सोचने लगे कि हमारा जो वैराग्य है यानी निर्जल करने की कैपेसिटी है, राइट, ये सबसे उत्तम है और बाकी सारे लोग मेरे से कम है, और अगर ऐसी भावना हमें है तो हमारी भक्ति नहीं बढ़ रही है, हमारा मिथ्या अभिमान और मिथ्या अहंकार बढ़ रहा है, राइट। क्यों? क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि भक्ति में एक्चुअल में देखा जाए तो हमें इंडिपेंडेंट नहीं बनना है, राइट, हमें कृष्ण के ऊपर डिपेंडेंट होना है, यानी कृष्ण के ऊपर हमारा मतलब उनका शरण लेने की भावना होनी चाहिए, राइट। अगर हम कुछ कर भी पा रहे हैं तो हमें ये सोचना चाहिए कि कृष्ण की कृपा है तभी हम कर पा रहे हैं, वरना क्या हो जाएगा, भक्ति नहीं बढ़ेगी लेकिन अहंकार बढ़ते जाएगा, राइट। एक्चुअल में कभी-कभी जब हम षड ऐश्वर्य की बात करते हैं उसमें एक वैराग्य भी होता है।
Right fame beauty wealth strength knowledge और रिनंसिएशन तो ज्ञान और वैराग्य ऐश्वर्य में आते हैं राइट और कभी कभी हम इस ज्ञान और वैराग्य को हम सोचते हैं कि केवल भक्ति से ही आता है राइट एक्चुअली कर्म से भी हमें अपना नॉलेज और रिनाउंसिएशन मिल सकता है। यानी जैसे अगर एग्जाम्पल समझा जाए तो आयुर्वेदिक में तीन तरीके के बॉडीज को बताया जाता है, कफ, वात, पित्त। तो अगर हमारा बॉडी टाइप हमारे कर्म के हिसाब से हमें ऐसी बॉडी मिली जो कफ के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट है राइट तब हम निर्जल आराम से कर सकते हैं। लेकिन अगर हमारा बॉडी बॉडी टाइप पित्त है राइट तो हम निर्जल नहीं कर सकते हैं। निर्जल तो बाकी दूर की बात है, हम उपवास कर ही नहीं सकते। क्योंकि बॉडी ऐसी होती है कि आप भूख सहन नहीं कर सकते और आपको मतलब 12 बजे तक भी अगर उपवास करना हो तो आपके लिए बहुत मुश्किल होगा। कुछ लोगों के लिए निर्जल इजी भी हो सकता है राइट तो एक्चुअल में कर्म के हिसाब से भी हमें ज्ञान और वैराग्य मिल सकता है। बट पॉइंट ये है कि भक्ति से मिला हो ये ज्ञान वैराग्य या फिर कर्म से मिला हो अल्टीमेटली हमें यूज़ किसमें करना है? भक्ति में आगे बढ़ने के लिए यूज़ करना है राइट मान लो अगर हम निर्जल कर पा रहे हैं क्योंकि हमारी बॉडी टाइप बहुत ही एकदम फेवरेबल है राइट लेकिन हमारी सोच ऐसी है कि देखो मैं इंद्र निग्रह में कितना आगे हूँ और लोग मेरे से कितना पीछे हैं राइट और ये लोग कभी आगे नहीं बढ़ेंगे। देखो मुझे देखकर उन्हें सीखना चाहिए। अगर ऐसी भावना हमें आने लगी है राइट तो हम क्या कर रहे हैं? हम उसका मिसयूज कर रहे हैं। यानी भगवान ने कर्म के हिसाब से हमें दिया तो है वैराग्य की कैपेसिटी, लेकिन हम क्या कर रहे हैं? मिसयूज कर रहे हैं। केवल एक व्यक्ति धनी होने से वो भक्ति में आगे नहीं बढ़ेगा, भक्ति में प्रगति नहीं करेगा। अगर उसके धन को उसने कृष्ण की सेवा में लगाया तो ही वो भक्ति में आगे बढ़ेगा। वैसे ही वैराग्य लेने की कैपेसिटी हम में है, लेकिन हम वैराग्य, मिथ्या अभिमान और अहंकार को बढ़ाने में लगा दिया तो फिर क्या फ़ायदा? हमको वो वैराग्य लेने की कैपेसिटी भी हमें भगवान के लिए लगानी पड़ेगी। वैराग्य तो वैसे हिरण्यकश्यप ने भी लिया था दस हज़ार साल तक, उसने कुछ नहीं किया था, एक ही जगह पे बैठ के वो ब्रह्मा जी का ध्यान कर रहा था। <laughs> लेकिन किसके लिए कर रहा था? अपने आप के लिए कर रहा था। इसलिए उसकी पुरोगति नहीं हुई, अधोगति हुई है। तो एक्चुअली मेरे पास जो कुछ भी है ना, उसे मुझे भगवान के सेवा में लगाना चाहिए, राइट? अगर मेरे पास बहुत धन है लेकिन मैं इंद्र तृप्ति के लिए लगा रहा हूँ तो मैं उसका मिसयूज कर रहा हूँ। अगर मेरे पास रिनंसिएशन यानी नॉलेज, मेरे पास ज्ञान वैराग्य है, लेकिन मैं वो पूजा लाभ प्रतिष्ठा के लिए अगर यूज़ कर रहा हूँ, राइट? कुछ लोगों को लगता है कि मैं वैराग्य दिखाऊँगा ना तो मेरी ख्याति बहुत ज्यादा होगी, लोग ज्यादा रेस्पेक्ट देंगे, राइट? तो इसलिए मैं वैराग्य बनना चाहता हूँ, इसलिए मैं वैराग्य दिखाना चाहता हूँ, मैं ज्ञान का प्रदर्शन करना चाहता हूँ ताकि लोग में लोकप्रियता बढ़े मेरी, राइट? तो अगर हमारी ऐसी भावना है तो हम क्या कर रहे हैं, हमारे ज्ञान और वैराग्य का हम मिसयूज कर रहे हैं, राइट? तो एक्चुअल में भगवान की भक्ति जब करते हैं हमें ज्ञान और वैराग्य आते हैं। जैसे भागवतम में बताया, वासुदेवे भगवती भक्ति योग प्रयोजितः जनत्याशु वैराग्यम ज्ञानम चयत अहेतुकी अहेतु अहेतुकम। यानी भक्ति करने से अहेतुक ज्ञान और वैराग्य मिल सकते हैं। कभी कभी आप देखना भक्ति में आप जब जैसे जैसे आगे बढ़ते हो, कुछ चीजें आपको जल्दी समझ में आ जाती है, राइट। पहले ही आपको जान लेते हो कि देखो ये अच्छा नहीं है, ये मुझे करना नहीं चाहिए, राइट। और कभी-कभी हम क्वेश्चंस के आंसर्स भी बहुत अद्भुत तरीके से दे देते हैं, तो हमें पता नहीं चलता है कि मैंने इतना इतना कुछ मतलब स्वाध्याय किया है क्या ताकि मैं ऐसे आंसर दे सकूं या फिर ऐसे मैं बात कर सकूं। नहीं, भक्ति करने से क्या हो जाता है, भगवान का ऐश्वर्य है ना नॉलेज, राइट, तो वो ऑटोमेटिकली कभी-कभी हो जाता है, प्रकट हो जाता है। तो भक्ति करने से अहेतुकी ज्ञान और वैराग्य आ सकता है, मतलब उसका कोई रीजन हम ढूंढ नहीं सकते, लेकिन रिजल्ट मिलता रहेगा। तो भक्ति की वजह से वो आता है और कर्म के वजह से भी हमें ज्ञान और वैराग्य मिलता है। अब ये सब की चर्चा हम इसलिए नहीं कर रहे हैं कि ताकि हम एनालिसिस करते बैठे हैं कि किसी के पास ज्ञान और वैराग्य है तो क्या वो कर्म से मिला है या फिर भक्ति से मिला है। ऐसी एनालिसिस में हमें टाइम वेस्ट नहीं करना है। हम ये सब ये चर्चा क्यों कर रहे हैं कि ये जानने के लिए कि अगर हमारे पास ज्ञान और वैराग्य है तो हमें क्या करना चाहिए, हमें उसे भक्ति में आगे बढ़ने के लिए लगाना चाहिए। अगर किसी पास किसी के पास ज्ञान और वैराग्य नहीं है तो हमें उसकी मदद करनी चाहिए और हमें प्रार्थना करनी चाहिए उसके लिए भी कि ताकि उसको भी ज्ञान और वैराग्य मिले और वो भी भक्ति में आगे बढ़े, ना कि हम अपने ज्ञान और वैराग्य के बारे में अपना अभिमान और अपना ईगो दिखाते रहे कि देखो मैं कितना बड़ा हूँ और वो कितना छोटा है, देखो मैं ये कर सकता हूँ, देखो वो नहीं कर सकता एंड ऑल। तो हमें जजमेंटल नहीं बनना है, हमें अंडरस्टैंड करना है अपने आप को और दूसरों को भी अंडरस्टैंड करना है। तो एक्चुअल में वर्णाश्रम के तरीके से देखा जाए तो वैराग्य को बहुत बड़ा उच्च स्तर देते हैं, राइट। तो अगर कोई व्यक्ति संन्यासी है, कोई घर छोड़ चुका है या फिर किसी अच्छे कार्य में लगा हुआ है, तो हम सोचते हैं कि देखो यार ये कितने उच्च स्तर का व्यक्ति है। बट एक्चुअली वैष्णव वैसे नहीं देखते। वैष्णव देखते हैं कि देखो संन्यासी हो या गृहस्थ हो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि तुम कृष्ण के प्रति कितना आसक्त हो, राइट। चैतन्य महाप्रभु के बहुत सारे पार्षद या बहुत सारे अनुयायी गृहस्थ थे, राइट। तो चैतन्य महाप्रभु ने कभी भी संन्यासी को उच्च स्तर पे और गृहस्थ को नीचे स्तर पे नहीं देखा। उन्होंने देखा कि जो कृष्ण के प्रति ज्यादा आसक्त हैं उसमें हायरार्की देखेंगे, राइट, कि कौन ज्यादा आसक्त है कौन कम आसक्त है, संन्यासी है या गृहस्थ है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, कृष्ण के प्रति आसक्त है या नहीं ये इंपॉर्टेंट है, राइट। तो रामानंद राय या फिर ये सब जो है उनके अनुयायी, उनके पार्षद, तो ये सब गृहस्थ थे, लेकिन उनको कभी भी उन्होंने कम नहीं समझा, राइट। मैं संन्यासी हूँ ये गृहस्थ है ऐसा कम नहीं समझा, राइट। तो एक्चुअल में भक्ति हमें ये नहीं देखना है कि देखो हमको वैराग्य, जैसे हमने चौथे श्लोक में भी देखा, ठीक है, मैं कितना वैराग्य ले सकता हूँ, मैं कितनी चीजें छोड़ सकता हूँ, इस पे हमारा ज्यादा ध्यान नहीं है। ये इंपॉर्टेंट है ताकि हम भक्ति में आगे बढ़े, लेकिन केवल यही इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि मैं कैसे भगवान के पास जा रहा हूँ, राइट। कभी-कभी बहुत सारे प्रलोभन आते हैं तो हम कंट्रोल नहीं कर पाते और हम प्रलोभन में गलती कर बैठते हैं, जो भक्ति के लिए प्रतिकूल है वो भी कर देते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास्ट इंप्रेशंस ऐसे हैं, हमारी आदतें ऐसी हैं, हमने ऐसे जिया है कुछ साल भक्ति में आने से पहले कि हमें जल्दी से उतना शुद्धिकरण या फिर उतना वैराग्य नहीं आ सकता, हम चीजों को ना नहीं बोल सकते। जब हम किसी प्रलोभन के प्रति हार गए, अब उस टाइम पे अगर हम प्रार्थना युक्त होकर कृष्ण से बोल रहे थे कि देखो कृष्ण मैं कोशिश तो कर रहा हूँ लेकिन मेरे से हो नहीं रहा है, राइट, आप अपनी कृपा दो, मुझे बुद्धि दो, शक्ति दो, ताकि मैं और अच्छे से प्रयास कर पाऊँ और अच्छे से इस प्रलोभन के प्रति जीत पाऊँ। अगर ऐसी भावना हम रखते हैं तो क्या हो गया, इस प्रलोभन के प्रति हम हार गए, राइट, लेकिन हम कृष्ण के पास ही जा रहे हैं। कभी-कभी क्या होता है, कोई प्रलोभन आता है तो हम जीत जाते हैं उसके प्रति, राइट, हम बोलते हैं ना मैं नहीं करने वाला, और जब हम नहीं कर रहे हैं और उस प्रलोभन के अगेंस्ट हम जीत गए और हमें लगने लगा देखो मैं कितना महान हूँ, देखो मैं ना बोल सकता हूँ, राइट, मैं निर्जल कर सकता हूँ, मैं चौसठ माला कर सकता हूँ, मैं भागवत चार चार घंटे पढ़ सकता हूँ, मेरे को बहुत सारे श्लोक याद रहते हैं, राइट। तो इन सब का अगर हमें अहंकार होने लगा है तो क्या हो गया, हम यानी जो स्टैंडर्ड्स है, जो प्रिंसिपल्स है वो फॉलो तो कर रहे हैं, लेकिन हम भगवान के पास नहीं जा रहे। तो भक्ति में बहुत सारे सूक्ष्म चीजें होती हैं। कभी-कभी हम हार कर भी भगवान के पास अच्छे से चले जा सकते हैं और कभी-कभी हम जीत कर भी भगवान से दूर हो सकते हैं, क्योंकि हमें अहंकार या फिर अभिमान आ सकता है। तो अल्टीमेटली अगर हमारी जीत होती है तब भी हमें क्या सोचना चाहिए, कृष्ण की कृपा है इसलिए हो रही है। अगर हमारी हार हो रही है तो हमें क्या सोचना चाहिए कि कृष्ण की कृपा है तभी जाके मुझे पता तो चल रहा है कि मैं हार रहा हूँ, राइट। और मुझे ये पता चलना चाहिए कि कृष्ण के प्रार्थना किए बिना, उनके कृपा के बिना मैं कभी जीत नहीं सकता। तो दोनों में क्या हो रहा है, नम्रता और कृष्ण पर हम आधारित हो रहे हैं, राइट। एक्चुअली भक्ति में हमें इंडिपेंडेंट नहीं बनना है, हमें क्या बनना है, कृष्ण के ऊपर पूर्ण पूर्ण निर्भर होना है हमें, राइट। तो वैसे जाके ही हम भक्ति में आगे बढ़ पाएंगे। कभी-कभी जो हमारे भौतिक जीवन में जो हमारे पॉजिटिव्स या स्ट्रेंथ्स होते हैं वो भक्ति में नेगेटिव हो सकते हैं। जैसे कुंती महारानी बोलती हैं कि अगर ये ऐश्वर्य सब कुछ हमारे पास आ गया तो शायद हम आपको भूल सकते हैं, इसलिए हमें दुख दीजिए, राइट, ऐसे बोलते हैं कुंती महारानी, ताकि आपका स्मरण हो, राइट। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि भौतिक जीवन में हम बहुत ही अच्छा जीने लगे, बहुत ही कंफर्टेबल है ना, तो हमें लगता है कि कृष्ण की क्या जरूरत है, राइट। जैसे बहुत सारे लोग भक्ति क्यों नहीं करते, क्योंकि उनको लगता है कि why I should go to the God, मतलब भगवान से मैं क्यों करूँ, अभी मैं अच्छा खासा अपनी मेहनत कर रहा हूँ, मुझे फल मिल रहा है, मैं एंजॉय कर रहा हूँ, क्या जरूरत है भक्ति भक्ति करने की, क्यों मैं भगवान को पैसे दूँ, क्यों मैं उनके पास जाऊँ, प्रार्थना करूँ। खुद की मेहनत पे उनका इतना भरोसा है, उन्हें लगता है कि भगवान की जरूरत नहीं है।
राइट। तो लेकिन एक्चुअली भगवान की जरूरत हमें लगनी चाहिए। एक मिनट हम दर्शन करेंगे और फिर कंटिन्यू करेंगे। तो हम चर्चा कर रहे थे कि कैसे कि कैसे हमें सोचना चाहिए कि जो कुछ भी हो सकता है अच्छे से, राइट, वो भगवान की कृपा से ही होता है। तो अगर हम प्रलोभन से जीत भी गए तब भी हमें समझना चाहिए कि देखो भगवान की कृपा है। अगर हार गए तो हमें सोचना चाहिए देखो और कृपा की जरूरत है और, और हमें प्रार्थना करना चाहिए। तो जैसे कुंती महारानी बोलती हैं कि हमारे जो ऐश्वर्य है हमारे बाधा भी बन सकते हैं। जैसे कभी-कभी हमारे पास ना हम, हम भगवान से कुछ मांग लेते हैं और हमें मिल जाता है तो हम भगवान को भूल जाते हैं, राइट। और कभी-कभी नहीं मिलता है तो हम उनसे गुस्सा हो जाते हैं और तब भी भूलते हैं या फिर दूर रखते हैं। तो एक्चुअली हमें कुछ मिले या ना मिले, हमको ये हमेशा ज्ञात रहना चाहिए कि अपने को भगवान चाहिए, राइट। भगवान से कुछ चाहिए इनिशियली ताकि हमारी जरूरतें पूरी हो, लेकिन अल्टीमेटली हमें कौन चाहिए? भगवान ही चाहिए। तो कभी-कभी हमारे भौतिक जीवन के स्ट्रेंथ हमारे भक्ति में वीकनेस बन सकते हैं, राइट। और कभी-कभी हमारे भौतिक जीवन के वीकनेस भक्ति में स्ट्रांग बन सकते हैं। जैसे मान लो भौतिक जीवन में आपकी कोई ज्यादा प्रगति नहीं है, आप एक फेलियर हो, लोग आपको कोई वैल्यू नहीं देते हैं, आपसे कोई प्रेम नहीं करते हैं, तो कभी-कभी ये चीजें ना हमें भक्ति की तरफ और तेजी से आगे बढ़ाते हैं। क्यों? क्योंकि हमें पता चलता है कि देखो यार, ये सब लोगों को ना सिर्फ मेरे अचीवमेंट से पड़ी है, मतलब मैं अगर बड़ा आदमी बन जाऊँ तो मेरी फॉलोइंग होगी, मैं अगर फेल हो गया तो लोग मुझे छोड़ देंगे, लेकिन कृष्ण मैं कैसा भी हूँ वो मुझे छोड़ते नहीं है। मैं अगर मैं कोई मस्कीटो भी बन जाऊँ या फिर मैं देवता भी बन जाऊँ, हमेशा वो मेरे साथ परमात्मा के तौर पर हमेशा रहते हैं, हमेशा मुझे सपोर्ट करते हैं और हमेशा मेरे से प्रेम करते हैं। और जैसे हमने देखा पिछले श्लोक में कि एक जीव ऐसा कुछ नहीं कर सकता जिसकी वजह से कृष्ण को लगे कि बस अब मैं इससे और ज्यादा प्यार नहीं कर सकता, इससे मैं अब नहीं रह सकता इसके साथ, ऐसा कभी नहीं हो सकता। कृष्ण हमेशा हमसे प्रेम करते हैं। तो हमारा जो वीकनेस है भौतिक जीवन में, वो हमें वीकनेस नहीं समझना चाहिए। ऐसा सोच लेना चाहिए कि शायद ये भगवान की अरेंजमेंट है। देखो, हमें मेहनत करनी चाहिए ताकि हमारी सिचुएशन अच्छी हो जाए, लेकिन केवल सिचुएशन अच्छी होना ये हमारा लक्ष्य नहीं है। कृष्ण के पास जाना ये हमारा लक्ष्य है। तो जब ये हमें पता चलने लगेगा तब हम क्या करेंगे, हम मेहनत भी ज्यादा करेंगे और भगवान की कृपा के लिए भी प्रार्थना करेंगे। तो एक कहानी है जहाँ पे एक छोटा सा पक्षी रहता है, वो समंदर के किनारे अपने अंडे रखता है, राइट। तो जब समंदर के किनारे अगर कुछ रखते हैं ना जनरली, तो जब लहर आती है तो वो पूरा लेके चला जाता है वापस, राइट। तो वैसे ही उस समुद्र ने क्या किया, उस पक्षी के अंडे ले गए उसने। तो अब वो तो माता है उसकी, तो फिर वो अंडों के बारे में तो बात करेगी, इजंट it. तो फिर उसने जाके उस पक्षी ने समंदर से बोला, ओ समुंदर, आपने मेरे अंडे छीन लिए, आप कृपया करके उसे वापस कर दीजिए। तो समंदर ने बोला कि देखो यार, मैंने एक बार ले लिया ना, तो वापस करना है नहीं करना है वो मेरी मर्जी है, और आपके बताने से मैं नहीं करूँगा। तो अब इसको गुस्सा आया, राइट। तो उसने बोला कि अगर आपने मेरे अंडे वापस नहीं कर दे तो मैं आपको सुखा दूँगा या फिर मैं आपको खाली कर दूँगा, राइट। तो वो हंसने लगा क्योंकि यार तुम क्या हो, तुम्हारी कैपेसिटी क्या है, तुम क्या कर सकते हो, राइट। तो जाओ जो करना है वो कर लो। तो अब उसने शुरू किया, उसने क्या किया, दो दो एक एक बूंद अपने मुँह में लेता था और दो, दूसरी जगह पर जाके वो डाल देता था, यानी वो खाली करने का प्रयास कर रहा था, उसको सुखाने का प्रयास कर रहा था। तो एक्चुअल में उसके पास कोई भी कैपेसिटी नहीं है उसको खाली करने के लिए, राइट। तो ये इम्पॉसिबल है। लेकिन जब वो ऐसे प्रयास कर रहा था तो गरुड़ जी ने देखा, और गरुड़ जी ने देखा कि ये पक्षी का देखो दृढ़ निश्चय कितना है, ये अपनी कैपेसिटी को भूल कर ये कुछ असाध्य चीज करने के लिए लगा है, और उसके लिए क्या इंटेंशन क्या है उसका, ताकि वो उसके बच्चे मिल जाए। मतलब यह कितना नोबल इंटेंशन है और कितनी मेहनत कर रही है। तो ये देखकर गरुड़ जी बहुत आकर्षित हुए और उसके पास आए और समंदर को बोला, देखो तुमको भी पता है, मुझको भी पता है कि ये पक्षी ना तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, राइट। लेकिन तुमको ये तो पता होगा ना कि मेरी कैपेसिटी क्या है, राइट। तो चुपचाप इसके अंडे वापस कर दो, वरना मैं तुम्हें सुखा दूँगा, मैं तुम्हें खाली कर दूँगा। फिर समुद्र ने बोला कि नहीं नहीं नहीं, आप ऐसा मत करो, मैं इसके अंडे वापस देता हूँ, राइट। तो उसके अंडे वापस मिल गए। तो देखा जाए तो उसके अंडे वापस क्यों मिले? क्या इसके मेहनत की वजह से मिले या फिर सिर्फ गरुड़ जी के कृपा से मिले? नहीं, एक्चुअली दोनों से मिला। अगर ये मेहनत नहीं करता, दृढ़ निश्चय नहीं दिखाता, तो कृपा मिलती नहीं। तो वैसे ही बहुत सारी चीजें असाध्य है हमारे लिए। भक्ति में आगे बढ़ना, सोलह माला करना, और ये चार नियमों का पालन करना, तो ये सारी चीजें बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी अगर हम करने लगे तो भगवान की कृपा मिलेगी और ये सारी चीजें आसान बनते जाएँगे। अगर आसान बन रहे हैं तो भगवान की कृपा है, अगर आसान नहीं बन रहे हैं तो हम कृपा के लिए प्रार्थना कर सकते हैं, राइट। लेकिन अल्टीमेटली हमें क्या करना चाहिए, अपनी मेहनत करनी चाहिए और कृपा के ऊपर निर्भर होना चाहिए। राधेश्याम प्रभु बोलते हैं असेंडिंग सर्विस डिसेंडिंग मर्सी, यानी हमें अपनी तरफ से मेहनत लगाए रखनी चाहिए और उसके साथ साथ हमें कृपा के लिए प्रार्थना करनी चाहिए, तब जाके क्या होगा, तब जाके हमें कृपा मिलेगी और हमें भक्ति में आगे बढ़ने के अवसर मिलते रहेंगे और हम भक्ति में आगे बढ़ते रहेंगे। तो इसमें इस वाले पांचवें श्लोक में थोड़ी सी और भी एक टॉपिक है जो हम कल डिस्कस करेंगे, थोड़ा इसे और जानने का। तो आज का हम रिवाइज कर लेते हैं एक बार। तो हमने क्या देखा कि हमने देखा कि भगवान यानी चैतन्य महाप्रभु यहाँ पे प्रार्थना क्या कर रहे हैं कि मैं किसी ना किसी कारण की वजह से यहाँ पे गिर गया हूँ इस भवसागर में, आप मुझे यहाँ से बाहर निकालिए, राइट। तो हमने देखा कि कैसे पांचवें श्लोक में हम दास्य भाव में प्रार्थना कर रहे हैं कि देखो आपके कृपा के बिना कुछ नहीं होगा। तो हमने कर्म, ज्ञान और भक्ति में देखा कि कैसे हमारी मेहनत और कृपा कैसे उसका रोल होता है, राइट। और भक्ति में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, मेहनत तो है इंपॉर्टेंट, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है भगवान की कृपा। और हमें दृढ़ निश्चय होना चाहिए, अदरवाइज क्या हो जाएगा, भगवान भी कुछ नहीं कर पाएंगे। हमने एग्जाम्पल क्या देखा, अगर हम कुएं में गिर जाते हैं तो रस्सी भले ही हमें मिल जाए, बाहर से कोई निकालने वाला मिल जाए, लेकिन अगर हम रस्सी को गज के बांध के यानी अपने आप को रस्सी के साथ उसको पकड़ के नहीं रखेंगे तो फिर रस्सी बाहर आएगी, हम बाहर नहीं आ सकते। हमको गस के पकड़ना है तभी जाके हम और रस्सी दोनों बाहर आ सकते हैं, राइट। तो अगर हमारे पास कोई दृढ़ निश्चय है, हमारे पास कुछ वैराग्य है, ज्ञान है, तो हमको उसको भक्ति में यूटिलाइज करना चाहिए भगवान के पास जाने के लिए, ना कि हमें ये सोचना चाहिए कि देखो मैं कितना एकदम ज्ञानी हूँ, मैं कितना उत्तम हूँ, मैं कितना सबसे ज्यादा बेटर हूँ, या फिर ऐसे करके मिथ्या अभिमान और मिथ्या अहंकार को बढ़ाना नहीं चाहिए। अगर आपके पास कुछ है तो उसको भक्ति में लगाओ, राइट। अगर किसी के पास कुछ है नहीं है जो आपके पास है, तो ये मत सोचो कि आप उससे बेहतर हो। बस आपको ये सोचना चाहिए कि भगवान की कृपा मेरे पर है इसलिए मेरे पास ये है, अदरवाइज ये भी नहीं कर पाता। और हमने देखा कि कैसे निर्जल करना भी यानी कफा बॉडी मिलना भी एक कर्म के हिसाब से हो सकता है, राइट। लेकिन अगर वो कर्म के हिसाब से मिल गया तो उसका मिसयूज नहीं करना चाहिए, ये कहकर कि देखो मैं इतना इंद्रिय निग्रह कर सकता हूँ, मैं निर्जल कर सकता हूँ, ये सब लोग नहीं कर सकते, ऐसा नहीं सोचना चाहिए। हमको उसको भी यूटिलाइज करना चाहिए भगवान के पास जाने के लिए, राइट। तो अगर हमारे पास कैपेसिटी है तो दूसरों को मदद करनी चाहिए और दूसरों के प्रति हमें करुणा होनी चाहिए, राइट। जैसे एक धनी व्यक्ति सिर्फ धनी होने से फायदा नहीं है, उसका धन कृष्ण की सेवा में लगाएगा तभी उसका उपयोग है। तो भक्ति की वजह से भी ज्ञान और वैराग्य मिलता है, लेकिन हमें यहाँ पे पॉइंट ये नहीं है कि भक्ति के वजह से मिला है या फिर कर्म की वजह से मिला है, इसके एनालिसिस में नहीं बैठना है। हमें क्या देखना है, जो भी हमारे पास है उसको भक्ति में लगाकर आगे बढ़ते रहना चाहिए।
और कृष्ण को पता है हम कितना कर सकते हैं और उसमें से कितना कर रहे हैं वो कैलकुलेट कर सकते हैं। इसलिए हमें क्या करना चाहिए, हम जितना कर सकते हैं उतना करना चाहिए, बाकी उनके कृपा के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। और हमने लास्ट में स्टोरी क्या देखा, जैसे वो पक्षी अपनी कैपेसिटी नहीं थी लेकिन उसने प्रयास तो शुरू किया और उसकी वजह से गरुड़ जी आकर्षित हुए और उन्होंने उनकी कृपा दी। तो वैसे ही हमारे पास भी कैपेसिटी बहुत कम है, हम कुछ ज्यादा कर नहीं सकते, लेकिन करने का प्रयास रखना चाहिए। जो स्टैंडर्ड्स है भक्ति के वो फॉलो करने का प्रयास करना चाहिए। ऐसे करते करते भगवान की कृपा हमें जरूर मिल जाएगी। तो ये एक बार श्लोक हम देखते हैं। ऐनंद तनुज किंकरम पतितम माम विषमे भवाम्बुधौ कृपया तव पाद पंकज स्थित धूलि सदृशम विचिंतय। ओ नंद महाराज के पुत्र, मैं आपका सेवक हूँ और मैं किसी न किसी कारण की वजह से उस भव सागर में गिर गया हूँ। आप अपनी कृपा दिखाइए और मुझे आपके चरण कमल में स्थित कीजिए। राइट, तो ऐसे चैतन्य महाप्रभु प्रार्थना कर रहे हैं। तो इसमें से थोड़ा सा और पार्ट है जो हम कल डिस्कस करेंगे। ओके, श्री श्री शिक्षाष्टकम की जय, श्री चैतन्य महाप्रभु की जय, श्रील प्रभुपाद की जय। Raghunath Puridas Prabhu, if you are there, आप कुछ पॉइंट्स ऐड करना चाहेंगे? आई थिंक प्रभु जी है नहीं। Okay, so Prabhu ji left it seems. Okay, thank you so much. Hare Krishna.